Welcome to GlamWorldTalks. Bigg Boss OTT3 को स्टार्ट हुए अब लगभग 10 दिन हो गए हैं, लेकिन 10 दिन में भी ये शो अपना हाइप क्रिएट करने में सक्सेसफुल नहीं हो पाई है। bigg boss OTT3 को देखने पे ऐसा लगता है जैसे ये bigg boss OTT 2 का एक पैरोडी शो बनाया गया है। ये कोई एक्चुअल रियलिटी शो नहीं है, बल्कि पुराने जो शो हैं bigg boss OTT 2 के और इनफैक्ट और कई सारे शो का थोड़ा-थोड़ा चीज़ों को लेके उसका एक पैरोडी शो बना दिया गया है। इसका मेन कारण जो है वो ये है कि इस बार जो कंटेस्टेंट्स आए हैं वो ज़्यादातर बेकार हैं, उनमें कोई भी दम नहीं है। आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे। एक एक करके हर एक कंटेस्टेंट के बारे में हम अपना ओपिनियन देंगे कि कैसे ये सारे के सारे कंटेस्टेंट जो हैं एकदम से यूजलेस हैं, जिनकी वजह से ये शो अभी तक पूरा का पूरा फ्लॉप जा रहा है, कोई भी हाइप क्रिएट नहीं हो पा रही है। सबसे पहले हम बात करते हैं kataria की। Kataria ऑलरेडी ऑफिशियली जोकर 2.0 जो है वो अपॉइंट हो चुका है। उसको bigg boss खुद भी जो है घर के अंदर स्क्रीनशॉट्स दिखा रहे हैं लोगों को कि ये कैसे बाहर इसको जोकर 2.0 कहा जा रहा है। kataria को जोकर लोग क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इससे पहले मुनव्वर वाले सीजन bigg boss 17 में एक जोकर गया था, जो कि इल्विस के कुछ वर्ड्स, सिस्टम, बाबू भैया के सामने कोई बोल सकता है क्या, दो चार चीज़ों को कॉपी कर रहा था, लोगों ने उसको जोकर बना दिया, वो ऑफिशियली उस सीजन का जोकर बन गया। इस सीजन में जब kataria गया है वो तो 110% एकदम एक एक चीज़ सिर्फ और सिर्फ इल्विस का कॉपी कर रहा है, उसके अलावा कुछ भी नहीं कर रहा वो घर में। इल्विस के डायलॉग्स, इल्विस के वन लाइनर्स, इल्विस का एक्सेंट, हर एक चीज़ वो वही कॉपी कर रहा है। bigg boss OTT 2 में जिस तरह से elvish yadav manisha rani को कहता था अपने बालों की चंपी कर देने को, उसी तरह से यहाँ पे आपने देखा होगा अगर लाइव में तो ये kataria जो है वो shivani kumari को कहता है उसके बालों की चंपी कर दे, यस सर, सिस्टम, ये सारी की सारी वर्ड्स जो है इल्विस वाली हूबहू उसी एक्सेंट में उसी तरीके से वो बोलता है, नया कुछ भी नहीं है। यहाँ तक कि अंदर में जो वो जोक भी मारता है वो भी पुराना जो सुनाया जा चुका है OTT 2 में सेम जोक वो रिपीट कर रहा है अंदर में। तो kataria तो जोकर 2.0 बन चुका है, एकदम से यूजलेस कंटेस्टेंट। अगर किसी को इल्विस का एक्सेंट, उसके जोक्स, उसका स्टाइल देखना होगा तो ओरिजिनल OTT 2 के एपिसोड्स अभी भी जियो सिनेमा पे अवेलेबल है, वो जाके वहाँ देख लेगा। कोई ये नया शो में आके अपना टाइम वेस्ट क्यों करेगा? जो इल्विस के फैंस भी हैं वो भी ओरिजिनल इल्विस को देखना चाहेंगे, ना कि उसका कोई सस्ता कॉपी को देखना चाहेंगे। तो ये बात होगी kataria की। नेक्स्ट हम बात करते हैं shivani kumari. shivani kumari जो है वो manisha rani की कॉपी करके आई। मेकर्स ने भी सोचा कि वो थोड़ा सा एलिमेंट जो है गांव वाला टच होगा, लेकिन ये इतनी फेक कंटेस्टेंट निकली, इतनी ज़्यादा फेक कि जिसका कोई भी लिमिट नहीं है। वो रोती है तो उसके आंखों से आंसू नहीं आते, ज़बरदस्ती का रोती है। कल के एपिसोड में आपने देखा होगा कि वो जिस तरह से अपना चोट लगने का एक्टिंग की, पहले जब देखी कि poulomi das गिर गई है तो वो वहाँ पे खुद एक्टिंग करने लगी कि उसको भी चोट लगी है, लंगड़ाने लगी, लंगड़ाते लंगड़ाते बाहर निकली। उसके बाद विशाल के साथ दौड़ के भागने चली गई बाथरूम में, एरिया में, वहाँ से सामान लाने, अपना विश पूरा करने। उसके बाद से जब उसको कान पकड़ के सॉरी वाला bigg boss ने कहा तो जिस तरह से ranvir shorey ने इतना ग्रेसफुली किया, वो वहाँ पर ड्रामा करके बेहोश होने का नाटक करने लगी और रोने लगी। वो पूरा का पूरा कम्प्लीटली फेक दिख रहा है। गांव से होना आपको हम्बल बनाता है, ना कि इस तरह से बदतमीज बनाता है जिस तरह से कि shivani kumari है। किसी को भी डिसरिस्पेक्ट कर देती है, किसी से भी क्लियरली दिखता है कि उसका जो भी है सब कुछ बनावटी है। manisha rani के एम के बराबर भी नहीं है shivani kumari. manisha rani को अगर कुछ पूजा भट्ट का बुरा भी लग जाता था तो उम्र का लिहाज करके वो बोल नहीं पाती थी उसके सामने। ये लड़की तो किसी का इज्जत नहीं छोड़ती, सबकी इज्जत उतार देती है, और वो भी खुद गलत होते हुए। अगर सामने वाले की गलती है तब आप, आप कोई स्टैंड ले रहे हो तब बात समझ में भी आती है, लेकिन खुद गलती करती है और सामने वाले से मुंहफट तरीके से इंसल्ट करती है उसका। उसके बाद चुगली करते रहती है इधर से उधर, इधर की बात उधर, उसको उससे लड़वाना, और बाद में खुद को ऐसे दिखाती है जैसे वही कितनी बड़ी विक्टिम है। ये गांव वाला कार्ड, गरीब वाला कार्ड, ये अब चलेगा नहीं, क्योंकि लोगों को समझ में आ गया है कि एकदम से ये फेक है ना। अब वो गरीब हैं, वो बहुत पैसे वाली हैं ना, वो जिस तरह से लोगों के, लड़कियों के ड्रेस पे कमेंट करती है, खुद की उसकी खुद की जो प्रोफाइल पिक लगी हुई है वो भी वेस्टर्न ड्रेस में लगी हुई है। खुद वो वेस्टर्न ड्रेस पहनती है, लेकिन घर के अंदर इस तरह से जो नाटक कर रही है वो बिल्कुल भी क्लियर कट एकदम पता चलता है कि ये फेक है वो लड़की। और घर के अंदर ये सारे लोग जितने भी, ये kataria हो गया या फिर armaan malik की और उसकी दोनों वाइफ हो गई, ये vada pav girl हो गई, ये shivani kumari, सारे लोग बाहर से एक दूसरे को जानते हैं, सारे लोग पहले बाहर मिल चुके हैं। इन सब के आपस की साथ की फोटोग्राफ वीडियो आपको मिल जाएगी। जब आप इतना एक दूसरे को जानने पहचानने वाले लोगों को एक साथ रख दोगे तो आप वो bigg boss का एसेंस ही ख़त्म कर देता है। bigg boss फिर वो शो रह ही नहीं जाता है जब सारे के सारे जान पहचान वाले लोग ही एक साथ पहुंच जाएं तो। अब हम बात करते हैं vishal pandey की। vishal pandey की इंसल्ट जो है स्टेज पे ही कर दिया kataria ने, लेकिन घर में अंदर जाते हुए जिस बात के लिए उसका इंसल्ट किया था कि मैं 30 सेकंड में रील इसका जो है वो स्वाइप अप कर देता हूँ, अंदर जाके एक दिन दो दिन तो लगेंगे फ्रेंडशिप बनने में। ये बंदा जाते ही चमचा बन गया kataria का। kataria जिसको लोग खुद चमचा बोलते हैं elvish yadav का, जिसको खुद साइड किक बोलते हैं elvish yadav का, ये आदमी जाके kataria का भी साइड किक बन गया। तो ये कितना बड़ा जोकर है, ये तो सबसे बड़ा जोकर, सबसे बड़ा क्लाउन जो है vishal pandey ही निकला। vishal pandey बहुत बड़ा let down है, उसके काफ़ी सारे फैंस थे पहले, लेकिन उन सबको अब लगता है कि क्या ही आदमी है, किस आदमी को हम लोग अब तक सपोर्ट करते थे। kataria जिसने इसका स्टेज पे इंसल्ट कर दिया उसका ये बहुत चमचा बना घूम रहा है। और बाकी जो सीनियर लोग हैं, चाहे वो ranvir shorey हो चाहे deepak chaurasia हो, सबसे मुंह लगा के तुतला करता रहता है। इससे ये बात एकदम क्लियर है कि ये vishal pandey एकदम से बनावटी आदमी, नकली आदमी है। वो सिर्फ और सिर्फ kataria को सपोर्ट कर रहा है ताकि बाहर से एल्विश के फैंस उसको सपोर्ट कर सके। उसके पीछे उसकी और कोई स्ट्रैटेजी नहीं, कोई दोस्ती नहीं है उसकी। और ये बंदा खुद को कहता है कि लोग मुझे कहते हैं कि munawar faruqui से बहुत सिमिलैरिटी। भाई किस एंगल से तेरे और munawar faruqui में कोई सिमिलैरिटी है? किसी भी एंगल से munawar faruqui और vishal pandey में कोई सिमिलैरिटी नहीं है। munawar faruqui ने सिंगल हैंडेडली अपने शोल्डर पर पूरा शो चलाया। मुनव्वर के जैसा ना विशाल मास्टरमाइंड है, ना विशाल टैलेंटेड है, ना विशाल जो है फनी है उसके जैसा, ना उसकी तरह एग्रेशन है उसके अंदर। कुछ भी munawar faruqui के दूर दूर तक कहीं से भी कंपेयर अपने आप को vishal pandey नहीं कर सकता। एकदम से नकली और एक चमचा कंटेस्टेंट है, उसके अलावा कुछ नहीं है। अब हम बात करते हैं armaan malik की। armaan malik और उसकी जो दूसरी वाइफ kritika malik है, इन दोनों ने क्लियरली गलत काम किया है, धोखा दिया है payal malik को। payal malik जो है अपने माँ बाप परिवार को छोड़ के आ गई थी armaan malik के पास, उसके फैमिली का उसके पास सपोर्ट नहीं था और उसको बच्चा एक हो चुका था। इसकी वजह से सिर्फ payal malik जो है ये बिट्रेयल, ये धोखा जो है अरमान का और कृतिका का सहेली, वो एक मजबूर औरत थी जिसके पास कोई ऑप्शन नहीं था, वो कहाँ जाती, उसके पास कोई अर्निंग सोर्स नहीं था उस समय, उसके पास उसके पेरेंट्स का सपोर्ट्स नहीं था, इसकी वजह से वो रह गई। और ये आदमी armaan malik शो पे आके इस तरह से प्रवचन देता है, इस तरह से ज्ञान की बातें करता है, इस तरह से बातें करता है, ऐसे लगता है कि ये दुनिया का कितना सच्चा आदमी होगा। और अरमान में इतना ज़्यादा ये मैं मैं वाली फीलिंग है, मैं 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 नहीं बोलता, मैं मुंह पे बोलता हूँ, मैं ये नहीं वो नहीं, जबकि हर एक काम करता है, चुगलियाँ भी करता है, इधर की बात उधर भी करता है, पीठ पीछे लोगों के बात भी करता है। जिस बात को वो बोल देता है, जैसे एक बार आपको याद होगा कि ranvir shorey के मुंह से एक गाली निकल गई थी, उस बात को वहाँ पे उनके मुंह पे बोलता है आपने सॉरी बोल दिया, ख़त्म हो गई। लेकिन ये बात कि मैंने कुछ नहीं किया, उन्होंने सॉरी बोल दिया और मैंने ख़त्म कर दिया, ये घर के कोने कोने में जाके हर एक आदमी को उसने बताया, तो कहाँ से ख़त्म हो गई। उसके बाद डिबेट वाले टास्क में फिर से ये उस पॉइंट को लेके आ गया, तो ये बात कहाँ से ख़त्म हो गई। तुम एक बात को जो उस सामने वाले को बोलते हो कि आपने सॉरी बोल दिया, ख़त्म हो गई, आपके मुंह से गलती से निकल गया, उसके बाद वो उस बात को लेके घर के हर एक कंटेस्टेंट के अंदर जाके उसको, उस आदमी को डिफेम करते हो, सेम पॉइंट उठाते हो। बाद में वो सब कुछ खत्म हो जाने के बाद फिर से एक नया टास्क आता है, फिर से आप वही मुद्दा उठा देते हो और कहते हो कि मैं चीज़ें ख़त्म कर देता हूँ। तो ये आदमी भी क्लियर कट फेक कर रहा है, जिस तरह से वो दिखाता है वहाँ पे अपने आप को, उस तरह का आदमी ये बिल्कुल भी नहीं है, ये साफ-साफ पता चलता है। इन तीनों में अगर सबसे ज़्यादा किसी को अगर सिंपैथी मिलनी चाहिए या कोई ऐसी कंटेस्टेंट है, वो है payal malik. बाकी ये दोनों अरमान और कृतिका काफ़ी शातिर लोग हैं। payal malik जो है उसके साथ गलत हुआ है नो डाउट, पर वो गेम में ही खोई खोई चाहिए, उनका बहुत कम कंटेंट आता है, लाइव में भी कम कंटेंट उनका दिखता है और एपिसोड में भी। तो आगे अगर वो अच्छा करेंगे तो उनके लिए थोड़ी सिंपैथी लोगों की हो सकती है और होनी भी चाहिए, क्योंकि उनके साथ हुआ तो गलत ही है। अब हम बात करते हैं vada pav girl की। vada pav girl तो बिना पेंडी का लोटा है, वो सिर्फ और सिर्फ पूरे बाहर भी bigg boss खेल रही थी, घर के अंदर भी bigg boss खेल रही थी। उसके ऊपर जितने भी इल्ज़ाम आपने प्रीमियर में सुने थे जो अनिल कपूर ने लगाए थे, वो सारे के सारे इल्ज़ाम सच थे और वो केवल फालतू का सारा दिन मुंह सड़ा के रखती है vada pav girl, और किसी बात को किसी तरह से ट्विस्ट करके ज़बरदस्ती का मुद्दा बनाने की कोशिश करती है, दूसरों के मुद्दे में घुसने की कोशिश करती है और एक सेकंड में पलट जाती है। जब शिवानी से अरमान इन लोगों की झगड़ा हुई, उसके बाद फिर वो अंदर में आके, उसको पता नहीं था vada pav girl को कि शिवानी अरमान इन लोगों का झगड़ा हुआ है, अंदर में आके वो शिवानी का एडवोकेट की तरह बोल रही थी रणवीर को कि शिवानी जो है वो तो बच्ची है। फिर रणवीर और अरमान जो ये कहना शुरू करता है कि किस एंगल से बच्ची है, वो कहीं से भी बच्ची नहीं, बहुत शातिर है। तो वहाँ एक सेकंड में वो पलट जाती है, कहती है हाँ वो उम्र में कम है पर है बहुत शातिर, बहुत चालाक है। तो एक नंबर की बिना पेंदी का लोटा है ये vada pav girl, इसको इस शो में होना भी नहीं चाहिए था, ये डिज़र्व भी नहीं करती। इनफैक्ट अभी तक मैंने जितने भी नाम लिए हैं इनमें से कोई सा भी कंटेस्टेंट bigg boss के अंदर आना ही डिज़र्व नहीं करता। ना आपका kataria, ना आपका vishal pandey, ना आपकी shivani kumari, ना आपकी vada pav girl, ना ही armaan malik, ना kritika malik, इनमें से कोई सा भी इंसान इस शो में रहना डिज़र्व ही नहीं करता। इनको bigg boss को कास्ट ही नहीं करना चाहिए। bigg boss को भी फ्री में मिल गए होंगे, इन लोगों को कोई बहुत ज़्यादा पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। ये सारे के सारे लोग ऐसे हैं जो कि खुद जाना चाहते थे bigg boss में। bigg boss को इतना कोई बुलाने के लिए बहुत उनके लिए उनके पास कोई ऐसा नहीं था कि और कोई रिप्लेसमेंट नहीं मिल सकता था। ये सारे लोग खुद डेस्परेट थे bigg boss में जाने के लिए, तो bigg boss को भी बहुत कम पैसे में ये सारे के सारे कंटेस्टेंट मिल गए, जो कि अब bigg boss के लिए सिरदर्द हो गई होगी। दस दिन हो गया और दस दिन में आपने एक भी स्पॉन्सर्ड टास्क देखा क्या? bigg boss को एक भी स्पॉन्सर नहीं मिला है अभी तक जो कि किसी टास्क को स्पॉन्सर कर पाए। तो इससे आप समझ सकते हैं कि ये कितना फ्लॉप सीजन जा रहा है अभी तक। अब हम बात करते हैं तीन और कंटेस्टेंट जिनका कुछ भी घर के अंदर वजूद नहीं है, वो घर में क्यों है समझ में नहीं आता। एक आपकी poulomi das, फेक कंटेस्टेंट एक नंबर की, कहीं से भी उसकी कोई भी बातें जेन्युइन नहीं लगती, घर में वो क्यों है पता नहीं। deepak chaurasia, deepak chaurasia का पत्रकार के रूप में भी कोई इज्जत नहीं है बाहर में, अंदर में जाके फालतू का अपने मन से थ्योरी बना के लोगों को ज्ञान देते रहते हैं कि मैंने ये किया वो किया, उनका भी घर के अंदर कुछ रोल नहीं लगता। तीसरा munisha, munisha जो है इनका बस टैरो कार्ड रीडर हैं, इनको आस्था चैनल पर जाके प्रवचन करना चाहिए, घर में इनका क्या काम है समझ में नहीं आता। तो ये तीनों के तीनों भी यूजलेस कंटेस्टेंट हैं। अब हम बात करते हैं पांच ऐसे कंटेस्टेंट जिनके अंदर बहुत ज़्यादा निगेटिविटी नहीं है, जिनके अंदर एटलीस्ट बहुत कुछ पॉजिटिव नहीं तो बहुत कुछ निगेटिव भी नहीं है, जो कि bigg boss के कंटेस्टेंट हो सकते हैं। विनर मटेरियल तो खैर इनमें से भी कोई नहीं है, लेकिन फिर भी ये bigg boss के अंदर हो सकते हैं। अगर इनके साथ और अच्छे कुछ कंटेस्टेंट होते तो सीजन बन जाता। उसमें पहला नाम है साई केतन राव। साई केतन राव जो है थोड़ा सा कभी-कभी जिस तरह से जवाब देता है विशाल को या फिर इसको kataria को, जोकर 2.0 को, या फिर कई बार जिस तरह से उनका कमबैक आता है उस हिसाब से वो ठीक हैं, आप कह सकते हैं। लेकिन कई बार साई केतन राव भी बिल्कुल फेक नज़र आते हैं, ओवर एक्टिंग करते हुए नज़र आते हैं। जिस तरह से उनका जो पहला फाइट था sana makbul पे, जिस समय उन्होंने अंडे के लिए sana makbul पे चार्ज किया था, वो कम्प्लीटली बनावटी, कम्प्लीटली फेक लग रहा था। और जिस तरह से वो बोलते हैं मेरा मुद्दा है मैं बोलूँगा, मुद्दा मुद्दा, जो ये मुद्दा मुद्दा बार बार वर्ड यूज़ करता है ना, इसका मतलब मुद्दा माइंड में सोचता है और उसके बाद वो उस तरह से एक्ट करता है। तो साई केतन राव जो है कभी-कभी ठीक लगता है, पर मोस्टली वो फेक है। दूसरी हम बात करते हैं sana makbul. sana makbul भी vishal pandey की तरह काफ़ी बड़ी लेट डाउन है। हालांकि वो bigg boss के लिए ठीक है एज ए कंटेस्टेंट, पर वो विनर मटेरियल बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि वो जिस तरह से ये kataria, vishal pandey और shivani kumari, manisha rani, abhishek malhan और elvish yadav की तरह ट्रायो बनाने की कोशिश करती हैं, उसी तरह से ये sana makbul भी जो है इनके साथ ही चिपक के जिया शंकर बनने की कोशिश कर रही हैं bigg boss O T T two की, और उनकी तरह ही फिलहाल वो नज़र आ रही हैं। उनका भी कोई ख़ास बहुत ऐसा ना स्टैंड है ना कुछ है, बहुत अपने आप को क्लेवर समझते हुए और बहुत क्लेवर टाइप की बिहेव करने की कोशिश करती हैं, पर अल्टीमेटली बाहर में जिस संगत का असर जो है लोगों पे पड़ता है, वो हमेशा ही ये विशाल और kataria के साथ बैठ के और इनके साथ जो बॉन्ड बना के और ग्रुप बनाने की कोशिश करती हैं, उससे उनकी भी इमेज बाहर कोई अच्छी नहीं जा रही और ऐसा कुछ भी अभी तक उनका भी कोई इम्पैक्टफुल नज़र नहीं आया है। तो ये दो कंटेस्टेंट हो गए जो कि bigg boss में चल सकते हैं, पर इनके अंदर भी कोई ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। अब हम बात करते हैं naezy की। naezy जो है बहुत शांत स्वभाव का, साधु संत टाइप का आदमी है, लगता है वो क्यों आ गया इस शो में, लेकिन वो एटलीस्ट नेगेटिव कहीं से भी नहीं है, वो एक पॉजिटिव बंदा है। बस ये है कि उसके अंदर कोई अगर जैसे एमसी स्टैन है, एमसी स्टैन भी कम बोलता था, लेकिन उसके अंदर एक एक्स फैक्टर था। वो एक लाइन जो बोलता था, जैसे उसने अगर बोल दिया कि इसमें तेरा पूरा घर जाएगा, अब ये लाइन पूरी वायरल हो जाती थी, उस पर कई सारे रील्स बन जाते थे, वायरल रील्स आपको मिल जाते थे। लेकिन naezy के अंदर में वो एक्स फैक्टर मिसिंग है, वो उसके पंच लाइन्स, वन लाइनर्स या जो भी कह लो, काफ़ी लॉस्ट रहता है, बहुत ज़्यादा वो हेवी मेडिकेशन पर भी है, डिप्रेशन वगैरह के, तो उसके कारण भी ये हो सकता है। लेकिन बहुत ज़्यादा एक इनर्ट इनएक्टिव मेंबर लगता है। हालांकि naezy है बिल्कुल से कहीं से भी वो निगेटिविटी उसके अंदर नहीं है, काफ़ी पॉजिटिव बंदा है, पर हाँ bigg boss के लिए थोड़ा सा उसको और एक्टिव होना पड़ेगा, तब जाके उसका फैन बेस तो अच्छा है, गेम में आगे जाएंगे, लेकिन उसको थोड़ा सा एक्टिव और होना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं लास्ट दो कंटेस्टेंट के जो कि अभी तक हमें ठीक लगे हैं, जो कि अच्छे कंटेस्टेंट है, वो किसी भी सीजन में कंटेस्टेंट अच्छे चल जाएंगे। उसमें सेकेंड नंबर पे आते हैं sana sultan. sana sultan को पूरा घर गैंगअप करके उनके अगेंस्ट में उनको जो है टारगेट करने की कोशिश करता है, चाहे नॉमिनेशन हो या और कोई भी चीज़ हो। और वो सिर्फ और सिर्फ उस तरह उनकी जो उर्दू है, उनकी जो जुबान है, जिस लहजे में वो बात करती हैं, लोगों को घर के अंदर लगता है फेक है।
आपको फेक लगता है, जो भी लगता है, आप मुद्दे पे उन पर अटैक करो, बस ज़बरदस्ती का उस पर जो लोग अटैक करते रहते हैं वो गलत है। और वो बंदी कहीं से भी ऐसा नहीं लगा कि चुगली लगा रही है या फिर किसी को भड़का रही है, वो सही लग रही है अभी तक। तो sana sultan जो है वो एक कंटेस्टेंट है जो कि अच्छी लग रही है। और एक नंबर पे जो इस सीज़न का सरप्राइजिंगली सबसे अच्छा जो कंटेस्टेंट लग रहा है, सबसे दमदार जो कंटेस्टेंट लग रहा है, जिसको सबसे ज़्यादा सपोर्ट करना चाहिए आप लोगों को, वो अभी तक जो है वो तो ranvir shorey लग रहे हैं। ranvir shorey एक दमदार कैरेक्टर नज़र आ रहे हैं। एक्टर तो वो बहुत उम्दा हैं ही, एक नंबर के एक्टर हैं वो। उसके अलावा आपकी पर्सनल पॉलिटिकल आइडियोलॉजी उनसे अलग हो सकती है, लेकिन एक्टिंग में आप कह सकते हैं कि वो बहुत ज़बरदस्त एक्टर है। और घर के अंदर भी जिस तरह से हर एक मुद्दे पर उनका एक ओपिनियन होता है, हर एक मुद्दे पर उनका मोस्टली सबसे सही ओपिनियन होता है, जिस तरह से कोई भी टास्क को स्पोर्टिंगली लेते हैं, जिस तरह से उनको जो कान पकड़ने वाला टास्क था, जो पनिशमेंट वाला, उसमें जिस तरह से उन्होंने परफॉर्म किया, जिस तरह से उन्होंने अपना स्पोर्ट्समैनशिप स्पिरिट दिखाया, उसके लिए उनको हैट्स ऑफ, बहुत ही बढ़िया लगा। और उनके लिए बुरा भी लग रहा था कि वो इतना सीनियर एक्टर जो है वो कान पकड़ के घूम रहा है। और घर वाले जो हैं इतने दोगले लोग हैं। vishal pandey बाद में कहता है कि अगर जो है ये कान पकड़ के हमें पहले पता होता कि सज़ा ये होगा कि कान पकड़ के सॉरी बोलना है तो हम मना कर देते हैं। तो भाई जिस समय bigg boss ने बताया कि अब ये सज़ा ये है कि कान पकड़ के इनको सॉरी बोलना है, तब मना कर देते, बोल देते कि bigg boss हमें ये सज़ा मंजूर नहीं है, हमें अपनी विश पूरी नहीं करवानी है, आप रहने दो ये कान पकड़ के, हम नहीं चाहते कि रणवीर जी कान पकड़ के हमें सॉरी बोलें, तब भी आप मना कर सकते थे। पर नहीं, ये दोगले लोग हैं, कहते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं। कुल मिला के इस सीजन में जितने भी कंटेस्टेंट थे वो सारे के सारे मोस्टली बकवास हैं। सबसे अच्छा जो अभी तक कोई है वो ranvir shorey लग रहा है, उसके बाद हमें sana sultan बेहतर लग रही हैं, उसके बाद अगर हम कहें तो naezy थोड़ा ठीक है, उसके बाद साई केतन और sana makbul दोनों एक लेवल पे हैं। जो ये पांच कंटेस्टेंट हैं जिनको आप कंटेस्टेंट मान सकते हैं, बाकी के सारे के सारे इस प्लेटफॉर्म को डिजर्व बिल्कुल नहीं करते हमारे नज़र में। आपका क्या कहना है हर एक कंटेस्टेंट के बारे में जो हमने अपना ओपिनियन रखा, क्या आप उससे सहमत हैं? आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो बस इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.